गुद मॉर्निंग दियर स्टुदेंट्स, वेलकम तो इंग्लिश क्लास, तूड़े वी विल दू पेज नंबर 68 और 69 ओफ इंग्लिश प्रैक्टिस बुक, लेट स्टार्ट, मैच दा एक्शन वर्ड्स विद पिक्चर्स, बेटा हमने जो ये एक्शन वर्ड्स दिये हुए ह हमने इन पिक्चर के साथ इनको मैच करना है देखो फर्स्ट है सीटिंग, सीटिंग मिंस बैठना, देखो इसके साथ हम मैच करेंगे इसको सीटिंग को जो ये गल्स चेर के उपर बैठी है नेक्स्ट है डांसिंग तो डांसिंग को हम यह देखो यह डांस कर रही है इसके साथ इसको मैच करना है नेक्स्ट है इटिंग देखो पिक्चर में कौन खा रहा है खाता हुआ कौन नजरा रहा है यह बच्चा तो हमने इसके साथ मैच करना है फिर playing, प्लेइंग में देखो ये बच्चा खेल रहा है बोल के साथ, इसके साथ मैच करना है talking, इसको हमने इसके साथ मैच करना है, ये आपस में दोनों बच्चे बात कर रहे हैं जो flying means उड़ना, देखो ये नीचे पक्षी हैं जो ये उड़ रहे हैं, हमने इनको इसके साथ मैच करना है फिर writing, राइटिंग देखो ये लिख रहा है, ये hand नजरा रहा है, पैने हाथ में इसके साथ मैच करना है running, running देखो बेटा ये यहाँ पर running कर रहा है ये बच्चा तो हमने इसके साथ जो ये दोड़ रहा है, इसके साथ मैच करना है उसके बाद है laughing, देखो laughing कोन कर रहा है, हस कोन रहा है, ये इसके साथ मैच करना है फिर उसके बाद sleeping, देखो sleeping कोन कर रहा है, ये बच्चा सो रहा है इसके साथ मैच करना है फिर हमने करना है drinking देखो ये गुडिया पी रही है पानी पी रही है तो इसके साथ हमने इसको match करना है ओके वेटा अब हम next page करते हैं 69 number the boxes to show the correct order of the words in the sentences देखो जो ये box में words दिये हुए हैं इनको हमने number करना है then write the correct sentences below in the given space और हमने यहाँ पर correct sentence बनाना है यहाँ लिखना है अब देखो first step playing tom is तो हमने इसको number लगाना है सही तो tom tom one tom is playing तो हमने ऐसे ही number लगाना है tom पे one is पे two और playing पे three तो हम write कर देंगे निचे tom is playing फिस second है ऐसे ही second है इसको भी हमने ऐसे ही number करना है team is reading तो हमने इसको यहाँ पर write करना है team is reading थर्ड है दा जंपिंग इस फ्रोग तो हमने यह कैसे बनाना है sentence दा फ्रोग इस जंपिंग दा फ्रोग इस जंपिंग अब fourth है girl is home coming इसको हमने correct करके write लिखना है जैसे girl is coming home girl is coming home ओके बेटा यह आपने neat and clean साफ और सुन्दर काम करना है thank you have a nice day